नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। देश की राजधानी Delhi से अच्छी खबर नहीं है। CAA के विरोध और समर्थन में जो प्रदर्शन चल रहा है उसको लेकर के आज अचानक हिंसा भड़क उठी। इसमें एक सिपाही के मारे जाने और डीसीपी के घायल होने की खबर है। ऐसे समय में जबकि अमेरिकन राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप भारत के दो दिन के दौरे पे है, अचानक राजधानी में हिंसा भड़कती है और इसकी पृष्ठभूमि एक दिन पहले लिखी जाती है, एक दिन पहले बनाई जाती है और दूसरे दिन इस तरह की घटना होती है। समझने लायक है कि आखिर इसके पीछे कोई साजिश तो नहीं है। ऐसा क्यों हुआ? पेट्रोल पंप में आग लगाई गई, सिपाही को मार दिया गया, डीसीपी शहादरा घायल हो गए और भी बहुत सारी खबरें आ रही हैं जिसको लेकर के एलजी ने निर्देश दिए हैं कि तत्काल स्थिति पे काबू पाया जाए। क्या ट्रंप की यात्रा का इंतजार हो रहा था? एक तरफ सुप्रीम कोर्ट में शाहीन बाग का मसला चल रहा है कि इस धरने को खत्म किया जाए। आ, संविधान का article 19 right to speech and expression सबको देता है, उसमें आपका धरना प्रदर्शन का भी अधिकार है, लेकिन क्या सड़क पे बैठ करके आप धरना दे सकते हैं? किसी और का रास्ता रोक सकते हैं? क्या अपनी बात कहने के लिए आप हिंसा करेंगे, सार्वजनिक संपत्ति को जलाएंगे, पेट्रोल पंप में आग लगाएंगे? चाहे समर्थक हो या विरोधी, जिसने भी ये काम किया हो, तत्काल सख्त एक्शन की ज़रूरत है। और इससे शर्मनाक बात हो नहीं सकती कि जब कोई विदेशी अतिथि भारत के दौरे पे है उस समय जानबूझ करके ऐसा किया जा रहा है ताकि संदेश पहुंचे कि CAA को लेकर के भारत में कितना विरोध हो रहा है। एक दिन पहले Delhi में और अलीगढ़ में जिस तरीके की घटना हुई उससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसके, इसके पीछे कहीं ना कहीं साजिश है, अदरवाइज इस तरीके की घटना नहीं होती। एक साथ कैसे आ, कई शहरों में इसे ले जाने की योजना बन रही है, कई शहरों में किया जाता है, हिंसा भड़काई जाती है, कुछ तो इसके पीछे है। हमारी खुफिया एजेंसियां कहीं ना कहीं फेल हुई है जो स्थिति का आकलन नहीं कर पाई कि ट्रंप के दौरे के दौरान ऐसी साजिश रची जा रही है हिंसा फैलाने की। अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस हिंसा पर तत्काल कैसे काबू पाया जाए। वो कौन लोग हैं जिनकी इतनी हिम्मत हुई कि डीसीपी को घायल करे, सिपाही को घायल करे, सार्वजनिक संपत्ति में आग लगाए, पेट्रोल पंप में आग लगाए, खुलेआम पत्थरबाजी करे? इसके पीछे वो कौन लोग हैं? जब उत्तर प्रदेश में ऐसी घटना हुई थी, पीएफआई का कनेक्शन निकला था, उसमें कार्रवाई हुई थी। Delhi के शाहीन बाग से लेकर के अन्य जगहों पे जो हिंसा की घटनाएं हुई उसमें भी ऐसा ही कनेक्शन बताया गया। और अब जब समर्थक और विरोधी आपस में भिड़ रहे हैं तो निश्चित रूप से दोनों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, इसमें भिड़ने की जरूरत ही नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट में मामला है, शाहीन बाग से लोग हटने को तैयार नहीं है कि बीच सड़क पर ही धरना देंगे, यदि किनारे हो जाएंगे या कहीं और चले जाएंगे तो महत्व कम हो जाएगा। ऐसे लोगों को पहचानने की ज़रूरत हो। मैं फिर कह रहा हूँ कि चाहे विरोधी हो और चाहे समर्थक हो, किसी को भी हिंसा की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हम जो आपको वीडियो और फोटोग्राफ दिखा रहे हैं उसमें से बहुत सारे वीडियो और फोटोग्राफ हमें ऐसे भी मिले हैं जिसको कि हम आपको दिखा नहीं सकते। हमारा मकसद किसी तरीके से Delhi में शांति बनाए रखना है, उत्तेजना फैलाना नहीं है, इसीलिए उनको नहीं दिखा रहे हैं। और पूरी जिम्मेदारी के साथ ही बात कर रहे हैं कि सबकी भलाई इसी में है कि Delhi में और पूरे देश में शांति रहे। अपनी बात शांतिपूर्वक कहिए, संविधान के दायरे में कहिए, वो कहने से आपको कोई नहीं रोक सकता। तो जैसे ही इसमें और डिटेल मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल InKhabar. Thank you.